दोस्तों, Aam Admi Party के मुखिया Arvind Kejriwal की मुसीबत अब और बढ़ने वाली है। जैसे जैसे शराब घोटाले की परतें खुलती जा रही हैं, वैसे वैसे भ्रष्टाचार करने वालों के नए नाम इसमें शामिल हो रहे हैं। दर्शकों, Kejriwal कहते थे कि जी हम कट्टर ईमानदार लोग हैं, हम देश की सत्ता से भ्रष्टाचार को खत्म करने आए हैं, लेकिन एक एक कर आपके नेता सलाखों के पीछे जा रहे हैं। और अब जो खबर आ रही है उसके मुताबिक अभी कई बड़े लोग जेल जाने वाले हैं। CBI के हाथ वो सबूत लग गया है जो Kejriwal ने सोचा नहीं होगा, जिसके बाद अब ED के बाद CBI ने भी कार्रवाई तेज कर दी है, जिसके बाद अब CBI को भी एक्शन में देख Aam Admi Party के नेताओं के पसीने छूटने लगे हैं। जो CBI ने खुलासा किया है उसे सुनकर Kejriwal साहब के कान जरूर खड़े हो गए होंगे। ऐसा क्या खुलासा किया है CBI ने अदालत में, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल CBI ने आने वाले दिनों में कई हाई प्रोफाइल गिरफ्तारी करने की बात कही है। इस वजह से Aam Admi Party लगातार आशंका जता रही है कि Loksabha चुनाव की वजह से उनकी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और सीएम Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी की साजिश रची जा रही है। दरअसल शराब घोटाले के आरोपी आप नेता मनीष सिसोदिया की याचिका पर सुनवाई के दौरान CBI ने मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका का विरोध किया। इस दौरान CBI ने सिसोदिया की जमानत याचिका का विरोध करते हुए कहा कि अभी कुछ और हाई प्रोफाइल लोग गिरफ्तार हो सकते हैं। अब CBI के इसी बयान के बाद आप में खलबली मच गई है। अब आपके नेताओं को डर सताने लगा है कि क्या CBI की नज़र Kejriwal पर भी है। दिल्ली की Kejriwal सरकार में मंत्री आतिशी ने BJP पर हमला बोलते हुए कहा कि ED और CBI जैसी केंद्रीय जांच एजेंसियां भारतीय जनता पार्टी के गुंडे की तरह बर्ताव कर रही हैं। वहीं आप नेता Saurabh Bhardwaj ने कहा है कि आज रूस की राह पर देश चल रहा है। विपक्ष के जो नेता आज की सत्ता के लिए खतरा बनते जा रहे हैं, उन्हें पकड़कर जेल में डाला जा रहा है। साठ पैंसठ करोड़ रुपए इलेक्टोरल बॉन्ड पाने वाली Aam Admi Party का नंबर दो, तीन और नंबर चार का नेता जेल में है। अब नंबर वन के नेता Arvind Kejriwal को जेल में डालने की तैयारी है। अगर पूरी लीडरशिप को जेल में डाल देंगे तो प्रधानमंत्री और BJP से कौन सवाल पूछेगा। सबको जेल में डालकर चुनाव कराओ तो पुतिन की तरह भारतीय जनता पार्टी ही होगी। Saurabh Bhardwaj ने कहा कि नॉर्थ कोरिया में भी चुनाव होते हैं और किम जोंग चुनाव लड़ाकर जीता हुआ घोषित करते हैं। अपनी जीत को सर्टिफाई करने के लिए चुनाव का ढकोसला दुनिया के अंदर किया जाता है। आज भारत भी ढकोसले की राह पर चल रहा है। भाजपा के लिए चुनौती बने विपक्ष के सारे नेताओं को जेल में डाला जा रहा है। आज Arvind Kejriwal भी भाजपा सरकार से सवाल पूछते हैं और इससे भाजपा में असहजता आती है। आप नेता Saurabh Bhardwaj ने कहा कि पाकिस्तान में हाल ही में चुनाव हुए, लेकिन विपक्ष के सारे नेता जेल में थे। बांग्लादेश में भी ऐसा ही हुआ। विपक्ष के नेताओं को जेल में डालकर चुनाव लड़ा जा रहा है और फिर जनता के मैंडेट होने का दावा किया जाता है। तो देखा आपने कैसे Kejriwal की गिरफ्तारी की आशंका के बीच आपके नेता तिलमिलाए हुए हैं और भारत जैसे महान लोकतंत्र वाले देश की तुलना पाकिस्तान और बांग्लादेश से कर रहे हैं, लेकिन देश के लोग सब देख रहे हैं और आने वाले चुनाव में वो Aam Admi Party को करारा जवाब जरूर देंगे। जांच एजेंसियों की कार्रवाई से आपके नेता लोकतंत्र को खतरे में बता रहे हैं, लेकिन Supreme Court से आप नेताओं को जमानत क्यों नहीं मिल रही है, ये नहीं बता रहे हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।